साथियों कई बार कुछ लोग जाने अंजाने में चर्चा के दवरान में लेंड और आइलेंड की बात करते हैं जुमान पर चड़ गया है मेरे प्यारे भाईयों बहनों मेरे लिए समूचा भारत यहां का कांकां जर्रा जर्रा में लेंड है पॉर्ट ब्लेर उतना ही मेंड लेंड है जितना दिल्ली मुंबई वर चिन्न नहीं है यही कारण है कि हमारी सरकार उन खेत्रों में कनेक्टिवीटी पर बल दे रही है जो किसी भी वज़व से पीछे रह गए थे देश के फिजिकल और इमोशनल इंटिग्रेशन को और मजबुत करने का हमारा निश्चा अटल है भाईयों और भेनों इंटिग्रेशन की ये भावना तब और मजबुत हो जाती है जब हम इतिहास के अपने नायकों को समरंड रखते हैं मैं बार बार ये कहता रहा हूँ कि जो देश अपने वास्त्विक नायकों अपने इतिहास को अपने सम्मान को नहीं सहज पाता है वो कभी भी तरक्की नहीं कर सकता है जो देश अपने इतिहास विरासत को जितना संभाल लेता है उसका विकास उतना ही ससक्त होता है केंद्र सरकार बीते साड़े चार वर्सों से अपने वैबवसाली इतिहास के हर छोटे से छोटे हिस्से को उभारने का प्रयास कर रही है उसे देश वाच्यों के सामने प्रेणा के तौर पर रखने में जूटी है क्योंकि इतिहास गटना है तो इतिहास गहना भी है इतिहास बीता हुआ कल है तो इतिहास आने वाले कल का एहसास भी है इतिहास पुर्शार्थ पराक्रम पीडा को संजोए है तो इतिहास पुर्शार्थ पराक्रम की प्रेरना भी है इतिहास हमारे प्रयत्नों का पार्की है तो इतिहास हमारे परिश्रम का प्रतिविंब भी है इतिहास हमें सतर्क करता है तो इतिहास हमें सजग रहना भी सिखाता है इतिहास समय से बंदा हुआ है तो इतिहास नए संकल्प की उर्जा भी है इतिहास हमें नई उमीदों नए सपनों को देखने का होसला देता है तो इतिहास हमें बविश्य के लिए खुद को समर्पित करने का साहस भी देता है साथियों इसी सोच के साथ सरकार ने कई वर्षों से लटके पुलीस मेमोरियल के सपने को साकार किया बाबासा भीमराम अंबेड करके पंच तिर्थों का निर्माण किया राष्ट्रिय एक्ता और किसान अंदोलन के प्रणेता सरदार बल्लभाई प्रटेल को सम्मान देने के लिए दुनिया की सबसे उची प्रतिमा स्टेच्ची अब यूनिटी आज देश को गवरवानवित कर रही है यह तमाम समारक सिर्फी त्यहास को संजोने की क्रिया नहीं बल्कि देश को एक करने वाले अपने सच्चे और वीर सपुतों को हमारा नमन भी है